आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन है आपका, a company's current assets are rupees three lakh and its current liabilities are rupees two lakh. Subsequently it paid rupees fifty thousand to its trade payables. तो अभी का Current Ratio क्या होगा ये आपको बताना है, ठीक है। तो ऑप्शन ए है two is to one, option B है one point six seven is to one, option C है one point two five is to one and option D है one point five is to one. तो देखिए Current एसेट पहले में कितना था, देखिए current assets, current assets, current assets हैं आपका रुपीज थ्री लाख, ठीक है, रुपीज थ्री लाख आपका Current एसेट है। और करंट लाइबिलिटीज कितना था, करंट लाइबिलिटीज, करंट लाइबिलिटीज कितना था आपका rupees two lakh, two lakh rupees आपका करंट लाइबिलिटीज था। तो देखिए क्या हुआ है यहाँ पर, fifty thousand rupees trade payable को पेड कर दिया। पेड करने से क्या होगा, देखिए पेड करने से कैश चला गया, मतलब कि हम देख सकते हैं कैश चला गया, कैश पेड किया मतलब कि कैश का वैल्यू क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, कैश का वैल्यू डिक्रीज हो जाएगा। और हम जानते हैं कि कैश क्या है, Current एसेट है, तो Current एसेट डिक्रीज हो जाएगा। Current एसेट जो है ये कैश चले जाने से क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। और ट्रेड पेबल क्या है, ट्रेड पेबल भी एक क्या है, करंट लाइबिलिटी है आपका। तो trade payable paid, trade payable को पेड कर दिया मतलब कि ट्रेड पेबल का वैल्यू क्या होगा, डिक्रीज होगा, ट्रेड पेबल भी डिक्रीज होगा, ठीक है। और ट्रेड पेबल डिक्रीज होने से क्या होगा, आपका करंट जो लाइबिलिटीज है वो भी डिक्रीज होगा, ठीक है। करंट लाइबिलिटीज भी डिक्रीज होगा, कितने अमाउंट में डिक्रीज होगा आपका, फिफ्टी थाउजेंड में डिक्रीज होगा, ठीक है। तो देखिए अभी जो सी ए मतलब कि Current एसेट है वो कितना है, थ्री लाख तो था, फिफ्टी थाउजेंड कैश चला गया, ठीक है, मतलब कि अभी का हुआ ट्वेंटी टू फाइव, मतलब कि two lakh fifty thousand, two lakh fifty thousand अभी के अभी Current एसेट है। और करंट लाइबिलिटीज देखिए कितना है आपका, था कितना, टू लाख रुपीस था, और फिफ्टी थाउजेंड का ट्रेड पेबल पेड कर दिया मतलब कि वो बैलेंस घट गया, तो फिफ्टी थाउजेंड यहाँ पर भी डिडक्ट करना पड़ेगा, मतलब कि वन लाख फिफ्टी थाउजेंड आपकी अभी का क्या हो जाएगा, करंट लाइबिलिटीज। तो अभी क्या होगा, Current Ratio आपको बताना है, ठीक है। तो Current Ratio, Current ratio equal, हम लोग क्या जानते हैं Current ratio क्या, क्या होता है formula C A by C L, मतलब कि current asset divided by current liabilities. तो अभी का जो Current asset है ढाई lakh divided by one lakh fifty thousand, ठीक है। तो ये चार शून्य चार शून्य कट गया, फिफ्टीन मतलब कि थ्री यहाँ पर फाइव से अरे फाइव बाई थ्री, और फाइव बाई थ्री को अगर डेसिमल में करें तो यहाँ पर आ जाएगा वन पॉइंट सिक्स सेवन, नीचे कुछ नहीं है मतलब वन, तो one point six seven is to one आ जाएगा आपका करेक्ट आंसर। तो ऑप्शन के हिसाब से अगर देखें तो ऑप्शन बी हो जाएगा आपका correct answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।